नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। 31 अक्टूबर 1931 का वो मनहूस दिन जब देश के सबसे ताकतवर नेता और प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई थी। दरअसल उड़ीसा में जबरदस्त चुनाव प्रचार के बाद इंदिरा गांधी 30 अक्टूबर की शाम दिल्ली पहुंची थी। आमतौर पर जब वो दिल्ली में रहती थी तो उनके घर एक सफदरजंग रोड पर जनता दरबार लगाया जाता था। ये भी एक अघोषित नियम था कि अगर इंदिरा दूसरे शहर के दौरे से देर शाम घर पहुंचेंगी तो अगले दिन जनता दरबार नहीं होगा। 30 तारीख की शाम को भी इंदिरा से कहा गया कि वो अगले दिन सुबह के कार्यक्रम रद्द कर दे, लेकिन इंदिरा ने मना कर दिया। वो Irish film director Peter Ustinov को मुलाकात का वक्त दे चुकी थी। बेअंत और सतवंत को हाथ जोड़ते हुए इंदिरा ने कहा-नमस्ते। Beant Singh ने अचानक अपने दाईं तरफ से 38 बोर की सरकारी रिवॉल्वर निकाली। इंदिरा गांधी पर एक गोली दाग दी। आसपास के लोग भौचक्के रह गए। सेकंड के अंतर में Beant Singh ने दो और गोलियां इंदिरा के पेट में उतार दी। 3 गोलियों ने इंदिरा गांधी को जमीन पर झुका दिया। उनके मुंह से एक ही बात निकली-ये क्या कर रहे हो। बेअंत ने क्या जवाब दिया ये शायद किसी को नहीं पता। तभी संतरी बूथ पर खड़े सतवंत की स्टेनगन भी इंदिरा गांधी की तरफ घूम गई। जमीन पर नीचे गिरती हुई इंदिरा गांधी पर कांस्टेबल Satwant Singh ने एक के बाद एक गोलियां दागनी शुरू कर दी। लगभग हर सेकंड के साथ एक गोली। 1 मिनट से कम वक्त में सतवंत ने स्टेनगन की पूरी मैगजीन इंदिरा गांधी पर खाली कर दी। स्टेनगन की 30 गोलियों ने इंदिरा के शरीर को भून कर रख दिया। वहां पर मौजूद सभी लोग हक्के बक्के थे। वक्त जैसे थम गया था। दिमाग में खून जमने जैसी हालत थी। तभी Beant Singh ने RK Dhawan की ओर देखकर कहा, हमें जो करना था वो हमने कर लिया, अब तुम जो करना चाहो वो करो। वहां मौजूद सभी लोग एक झटके के साथ होश में आए। पास में खड़े एसीपी दिनेश चंद्र भट्ट ने तुरंत बेअंत और सतवंत को काबू में ले लिया। उनके हथियार जमीन पर गिर गए। उन्हें तुरंत पास के कमरे में ले जाया गया। एसीपी दिनेश चंद्र भट्ट कहते हैं कि उस वक्त जो हो सकता था किया गया, लेकिन हमला इतना अचानक, अनपेक्षित और झकझोर देने वाला था कि उसको रिकॉल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।